Hi everyone, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स और हम कर रहे हैं आपका चैप्टर नंबर फोर डिटर्मिनेंट्स कर रहे हैं, ठीक है। तो प्रीवियस वीडियो हमने Exercise 4.2 कंप्लीट करवाया था, जो बेस था प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट के, जितनी सिक्स प्रॉपर्टी हैं उसी के बेस पे एक्सरसाइज था। एक वीडियो में मैं पूरा, अ, 4.2 जो आपका NCERT बुक एक्सरसाइज वो करवाया था। आज हम क्या करने वाले हैं, किसी भी ट्रायंगल का अगर आपको एरिया निकालना है, उसके थ्री वर्टिसेस आपको पता है, तो आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा, हीरोन फार्मूला से आपने निकाला होगा, टेंथ में आपने ज्योमेट्री के हेल्प से फार्मूले से आपने निकाला था उसका एरिया। ट्वेल्थ में हम आपको डिटर्मिनेंट से कैसे किसी ट्रायंगल यानी त्रिभुज का कैसे क्षेत्रफल निकालते हैं उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो हम पहले फार्मूला जानेंगे उसका और मेथड करेंगे, और उसके बाद हम NCERT बुक के Exercise 4.33 जो है वो हम कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ठीक है, और, अ, वीडियो को लाइक करें। कुछ प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको link, Telegram link, WhatsApp link मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और सिर्फ एक वीडियो में Exercise 4.3 हम कवर करेंगे और उसमें फार्मूला भी मैं कराऊंगा। किसी भी अगर ट्रायंगल का एरिया आपको निकालना है तो अगर आपको डिटर्मिनेंट आता है तो इजीली आपसे आप निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, चलते हैं अपने व्हाइट बोर्ड स्क्रीन पे। तो आ गए हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे और वाइट बोर्ड पे। तो आ गए हम अपने वाइट बोर्ड पे और आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ Mathematics-Determinants, जो हम कंटिन्यू करने वाले हैं, ठीक है। तो आज हम यही पढ़ेंगे कि कोई हमारे पास ट्रायंगल मतलब कोई त्रिभुज है, उसका हम डिटर्मिनेंट की हेल्प से कैसे एरिया निकालेंगे, एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक है, एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो सपोज हमारे पास कोई ट्रायंगल ये है जिसका कोऑर्डिनेट जो है ये ए आपका x one comma y one है और बी हमारा x two comma y two है और सी हमारा x three comma y three है। तो ये जो त्रिभुज आपका ए बी सी है, इसका एरिया आप कैसे निकालोगे डिटर्मिनेंट की हेल्प से, ठीक है। आपने, अ, क्लास नाइन में पढ़ रखा है कैसे निकालते हैं, एट में भी पढ़ सक पढ़ा है आपने, अ, टेंथ में पढ़ा है, एलेवेंथ भी पढ़ा है कि कैसे किसी ट्रायंगल का एरिया फाइंड करते हैं। उससे ही आपको ट्वेल्थ में डिटर्मिनेंट की हेल्प से एरिया फाइंड करनी है। तो क्या होता है इसका एरिया, ठीक है, the area of Triangle A B C is determinant के हेल्प से निकाल रहे हैं, determinant is equal to one by two. यहाँ से क्या होगा, ये इसका सारा फर्स्ट क्वाड्रेंट फर्स्ट रो में लिख दीजिए, x one x two x three, जो भी फर्स्ट क्वाड्रेंट है उसको आपको फर्स्ट रो में कन्वर्ट कर देना है, और सेकेंड एलिमेंट को आपको सेकेंड रो में लिख देना है। ये वाई वन होगा, यहाँ से ये वाई टू होगा और ये वाई थ्री होगा। थर्ड कॉलम में आपको वन राइट कर देना है। तो अगर ये आप निकाल देते हो तो जो भी वैल्यू उसकी आती है वही इस ट्रायंगल का एरिया होगा। ठीक है, आपने वो फार्मूला पढ़ा होगा क्लास टेंथ में ज्योमेट्री वाला, सेम वही है, उसी पे अप्लाई किया गया है। ठीक है, अब इसको हम फर्स्ट करते हैं। ठीक है, कुछ इसमें मैं पॉइंट्स लिखवा रहा हूँ आपको जो रिमेंबर रखना है। नंबर, नोट नंबर फर्स्ट क्या है आपका, since area is a positive quantity, कभी भी एरिया जो होता है वो क्या होता है, पॉजिटिव वैल्यू होता है। ठीक है, we always, we always take the absolute value of the determinant. मतलब कह रहा है कि जो भी इसकी वैल्यू आए, जो फर्स्ट डिटर्मिनेंट आपका जो फर्स्ट ये वैल्यू है, जो भी वैल्यू आता है डिटर्मिनेंट का, आपको इसका एब्सोल्यूट वैल्यू लेना है। मतलब अगर निगेटिव आए तब भी आपको पॉजिटिव लेना है, और पॉजिटिव आए तो भी पॉजिटिव ही लेना है। ठीक है, सेकंड पॉइंट इसमें क्या कह रहा है, इफ एरिया इज गिवन, अगर किसी ट्रायंगल का एरिया दिया हुआ है तो यहाँ पर क्या कर रहा है, use both positive and positive and negative, negative value of the determinant. बात समझ में आ रही है? कह रहा है कि अगर किसी ट्रायंगल का एरिया दिया हुआ है तो उसकी जो वैल्यू है आप पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों यूज करते हैं डिटर्मिनेंट कैलकुलस के लिए, फॉर डिटर्मिनेंट फॉर कैलकुलेशन। ठीक है, तो अगर किसी एरिया केवल गिवन है, आपको डिटर्मिनेंट कैलकुलेशन करना है तो आप उस वैल्यू को नेगेटिव पॉजिटिव दोनों कंसीडर कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट आप इसमें का क्या है आपका कि the area of the triangle form by form by three collinear point is zero. क्या कह रहा है इसमें? इसमें ये कह रहा है कि अगर तीन पॉइंट, अगर थ्री पॉइंट और भी आपके जिसके वर्टिसेस दिए हुए हैं, अगर वो कोलिनियर है तो आपको इस एरिया के इक्वल जीरो पुट कर देना है, मतलब इस डिटर्मिनेंट को जीरो के इक्वल पुट कर देना है, ठीक है। थर्ड पॉइंट यही कह रहा था। सेकंड पॉइंट ये कह रहा था कि एरिया का वैल्यू आता है उसका पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी ले सकते हैं डिटर्मिनेंट कैलकुलेशन के लिए। फर्स्ट पॉइंट ये कह रहा था इसकी जो भी वैल्यू आए आपको अगर एरिया बताना है तो पॉजिटिव यानी एब्सोल्यूट वैल्यू मतलब क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है आपको पॉजिटिव ही लेना है, ठीक है। तो ये रहा कि ट्रायंगल का एरिया निकालने का फार्मूला, उससे कुछ रिजल्ट्स। अब हम क्या करने वाले हैं आगे, अब आगे हम करेंगे NCERT बुक का डायरेक्ट हम एक्सरसाइज करेंगे। इसमें आपको क्वेश्चन भी मिल जाएंगे और एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। पहले आप एक भी इसको नोट डाउन करिए और इसको फार्मूले को एक बार कुछ नहीं करना है, फर्स्ट कोऑर्डिनेट को आपको फर्स्ट रो में, सेकंड कोऑर्डिनेट को सेकंड रो में, और बाकी थर्ड, अ, थर्ड जो आपका कॉलम है, थर्ड कॉलम है उसको वन वन कर देना। सेकंड कॉलम में आपको सेकंड कोऑर्डिनेट रख देना है, फर्स्ट कॉलम में X one X two X two रख देना है, वन बाई टू आगे लगा देना है। कहाँ से आया ये, बेसिकली आपका वो आपने टेंथ में पढ़ा है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, उसी के बेस पर ये फार्मूला बनाया गया है, ठीक है। तो चलिए हम इसका NCERT बुक का एक्सरसाइज करते हैं, 4.3 कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए NCERT बुक हम कर रहे हैं Exercise 4.3। आप जिस भी बोर्ड से हो कोई मैटर नहीं करता है, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, तो पहला क्वेश्चन कर रहा है find the area of triangle with vertices at point given each of following. तो आपसे ट्रायंगल का एरिया पूछा गया, उसके वर्टिसेस गिवन हुए, तीन क्वेश्चन में दिए गए हैं, आपको क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए हम इसमें पहला क्वेश्चन जो करते हैं Solution में फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में जो उसके वर्टिसेस दिए रखे हैं वो क्या क्या है, the area of triangle with vertices क्या दे रखा है, वन कामा जीरो, पहला क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ, six comma zero, four comma zero is given by, is given by क्या होता है formula, determinant is equal to one by two X one X two X three Y one Y two Y three, ठीक है, वन वन वन, ठीक है। तो यहाँ से one by two, X one क्या है, सबसे पहला कोऑर्डिनेट जो एक्स वन होता है तो वन, एक्स टू क्या है सिक्स, एक्स थ्री क्या है? फोर, वाई वन क्या है? ज़ीरो, वाई टू क्या है? ज़ीरो, वाई थ्री क्या है? थ्री। अब बाकी थर्ड जो कॉलम होगा वो आपको हमेशा वन राइट कर लेना है। ओके, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लीजिए। डिटर्मिनेंट को पता ही निकाला आपने, पढ़ चुके हैं ये कैसे इसको डिटर्मिनेंट निकालते हैं। वन बाई टू यहाँ पर राइट कर लेंगे, इस वन को यहाँ पर लिखते हैं, ठीक है। First row first column cancel, one का मल्टीप्लाई ज़ीरो में करोगे तो कि ज़ीरो आएगा। अब वन का मल्टीप्लाई थ्री में तो थ्री, यहाँ माइनस लगाते हैं ये ज़ीरो, तो बाकी ये सब ज़ीरो आ जाएगा, तो कोई इसका नहीं है। लेकिन चलिए हम मल्टीप्लाई करते हैं। First row second column eliminate करेंगे, तो यहाँ से वन का मल्टीप्लाई सिक्स में तो सिक्स, और वन का मल्टीप्लाई फोर में तो फोर, लास्ट कोऑर्डिनेट प्लस वन। तो देखिए फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम एलिमिनेट, ये सिक्स मल्टीप्लाई थ्री एटीन आएगा, और ये आपका आएगा जीरो मल्टीप्लाई फोर ज़ीरो, ठीक है। हमने मल्टीप्लाई किया, कैसे करते हैं आपको पता है, बहुत इस पर वीडियो बनाया गया चुका है, तो आप इसको एक बार देख लेना, फिर भी मैं यहाँ बता रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर सिंप्लीफाई करेंगे तो ये माइनस तीन और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो प्लस एटीन आएगा। दोनों में कौन बड़ा है आपका? एटीन बड़ा। मैं यहाँ करूँ, चलिए मैं यहाँ कर लेता हूँ, ठीक है। One by two minus three plus fifteen, okay eighteen था। अब यहाँ पर देखेंगे तो वन बाई टू मल्टीप्लाई फिफ्टीन यानी fifteen divide by two square unit, square unit, ठीक है। तो ये था आप क्वेश्चन नंबर पहला, देख लीजिए कैसे निकालते हैं, बिल्कुल बिल्कुल इजी है, ठीक है। चलिए हम सेकंड क्वेश्चन इसका करते हैं। पहले का सेकंड क्वेश्चन देखिए, इसका वर्टिसेस का देखा two comma seven, one comma one, ten comma eight, ठीक है। वो हमने यहाँ पर राइट कर लिया। फार्मूले में यहाँ पर इसका वर्टिसेस यानी एक्स वन क्या है two, x two one, x three ten, तो यहाँ पर राइट अप कर लिया, ठीक है। डिटर्मिनेंट कैसे निकालते आपको पता ही है, इस सिंप्लीफाई करने में कुछ इस तरह से आएगा ये। तो जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे इसकी वैल्यू क्या मिलने वाली है, मैं यहाँ पर कर लिख रहा हूँ वन बाई टू, कौन बड़ा है माइनस क्या आएगा यहाँ पर सेवन, माइनस सेवन में माइनस टू से मल्टीप्लाई करोगे माइनस का फोर्टीन, ठीक है। यहाँ पर क्या आएगा माइनस का नाइन है, माइनस नाइन को प्लस माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का सिक्सटी थ्री। अब यहाँ पर ये माइनस टू आएगा, माइनस टू में वन मल्टीप्लाई करोगे माइनस टू, ठीक है। जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो forty seven divide by two square unit इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। यानी जो इस जो ट्रायंगल के जो वर्टिसेस गिवन है इसका एरिया जो आया forty seven divide by two आ गया स्क्वायर यूनिट, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर टू। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री।
पहले का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, इसका भी देखिए वर्टिसेस दे रखा है minus two minus three two three two minus one और माइनस एट। तो सेम वही आप इसकी x one x two x three की वैल्यू यहाँ पर रखिए, तो ये मैंने रख दिया, और वाई वन वाई टू की वैल्यू यहाँ पर रख दिया, और ये थर्ड कॉलम में वन वन आपको राइट अप करना है। सिंप्लीफाई के लिए डिटरमिनेंट कैसे निकालते आपको पता ही है, अगर नहीं पता है तो पिछला वीडियो जाके देखिए, ठीक है, फोर पॉइंट वन, फोर पॉइंट टू, ठीक है, उसमें काफ़ी क्वेश्चन लगवाया जा चुका है। तो जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आने वाला है, देखिए जब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो minus thirty divide by two यानी माइनस का फिफ्टीन आ गया ना, यानी जो हमारा डिटर्मिनेंट आया वो माइनस का फिफ्टीन आया, यानी हम एरिया इसमें क्या लेंगे, hence the area of triangle, area of the triangle, area of the triangle is absolute value कहा गया, यानी मॉड में आपको लेना है, मॉड में इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, स्क्वायर यूनिट यहाँ पे ये आ जाएगा। यानी कभी भी अगर आपके निगेटिव वैल्यू आता है तो आपको एब्सोल्यूट वैल्यू लेना है, यानी आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी फिफ्टीन आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का आपका यहीं पर कंप्लीट होता है। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू में देखिए, मैंने आपको एक नोट्स में लिखवाया था कि अगर किसी ट्रायंगल के वर्टिसेस, जो थ्री वर्टिसेस हैं, अगर वो कोलिनियर है तो हम तो कंपलसरी है कि जो इसका एरिया आएगा ना वो जीरो के इक्वल आना चाहिए। क्या आना चाहिए, जीरो को। अगर थ्री वर्टिसेस कोलिनियर है तो जो भी इसका एरिया होगा वो जीरो के इक्वल होगा, ठीक है, बार बार मैं यही बोल रहा हूँ। तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। सॉल्यूशन में क्या करेंगे हम, area, area of triangle A B C is given by, given by the relation, relation क्या होता है area, one by two x one x two x three Y one Y two Y three और ये थर्ड कॉलम में वन होता है, ठीक है। तब यहाँ से देखिए यहाँ पर वन बाई टू वैल्यू रखिए, एक्स वन की वैल्यू ए, एक्स टू की वैल्यू बी, ओके, और एक्स थ्री की वैल्यू सी, यहाँ राइट कर लिया। अब वाई वन की value B plus C, Y two की वैल्यू सी प्लस ए और वाई थ्री की वैल्यू ए प्लस बी, और थर्ड कॉलम में तो आपका वन वन लाना है। अब यहाँ से आपको जो भी ऑपरेशन आपको पता है, आर वन को are to में चेंज करिए, का, सी वन को सी टू में चेंज करिए, या आर वन को are to में, are to में जोड़ दीजिए, जो भी करिए आप, यहाँ पे आपको इसको जीरो के इक्वल ले आने हैं। कुछ भी ऑपरेशन आप करो इसको जीरो के इक्वल्स आपको लाने हैं, तभी ये पॉइंट्स क्या होंगे, कोलिनियर हो सकते हैं, ठीक है।
तो सबसे पहले आपको क्या अप्लाई करना है, मैं यहाँ पर अप्लाई कर रहा हूँ applying R two change R two minus R one, और यहाँ से R three change R three minus R one. ये रो ऑपरेशन मैंने यहाँ पर अप्लाई कर लिया। अप्लाई करने के बाद क्या इसका रिजल्ट्स आएगा, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, देखिए यहाँ पर वन बाई टू, देखिए are to को हमने क्या किया है, are to को are to में से आर वन को सब्ट्रैक्ट कर दिया है। हमने आर वन को कोई चेंज ही नहीं किया, तो आर वन आप ऐसे लिख दीजिए ए बी प्लस सी और one, R two minus R one यानी बी माइनस ए यहाँ आएगा, C plus A minus B plus C. तब इसमें से इसको जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे मतलब घटाओगे तो ये सी से सी कैंसिल हो जाएगा, यानी ए माइनस बी हो जाएगा। कोई दिक्कत? आइए वन से वन में से जाएगा तो जीरो। अब देखिए आर थ्री में से आर वन करना है आपको, आर थ्री में से आर वन करना है, यानी सी माइनस ए, और इसमें जब इसको सब्ट्रैक्ट करो तो बी से बी कैंसिल हो जाएगा, ए माइनस सी हो जाएगा, और वन माइनस वन ज़ीरो। चलिए कुछ इसके एलिमेंट जीरो हो गए। अब आपको क्या करना है, इसको फिर से क्या करिए, जो आर थ्री है तो आर थ्री को R three plus R two कर दीजिए। उससे क्या फ़ायदा होगा, आर थ्री को आर थ्री को चेंज करिए R three plus R two, तो इसको आप करोगे तो कुछ इसमें जो पॉइंट आपके हैं ये क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे यहाँ भी। चलिए कुछ कॉमन ले सकते हैं क्या इसमें, हम कॉमन कुछ ले सकते हैं, जी ले सकते हैं, ए माइनस बी हम इसमें कॉमन ले सकते हैं, और इसमें हम ले सकते हैं कॉमन सी माइनस ए, क्या ले सकते हैं, सी माइनस ए हम कॉमन ले सकते हैं। ओके, तो चलिए लेते हैं यहाँ पर common, one by two A minus B common ले लिया मैंने सेकेंड रो में, और इसमें कॉमन ले लिया सी माइनस ए। तो क्या हमारा यहाँ पर ये A B plus C one, ये तो ऐसा ही रहेगा, यहाँ पर माइनस वन, ये वन और ये ज़ीरो, इसमें वन माइनस वन और ये ज़ीरो, ठीक है, यही आपका यहाँ पर बचने वाला है। ओके, अब नेक्स्ट इसमें आपको क्या करना है, आर थ्री को कर लेना है आपको R three plus R two, ठीक है। क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ये जब ये चेंज करोगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा। चलिए मैं इसको रफ कर दूँ, यहाँ पे आपने लिख लिया होगा, तो चलिए देखिए आगे, यहाँ से मैं यहाँ करता हूँ one by two A minus B और सी माइनस ए। मैंने यहाँ पर क्या अप्लाई किया, R three change R three plus R two. तो जब आप यहाँ पर चेंज करोगे तो फर्स्ट रो में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको आपको ऐसे लिख देना है। Are to को भी आपको चेंज नहीं करना है, ठीक है, अब इसको ऐड करोगे तो ज़ीरो, इसको ऐड करोगे ज़ीरो, और ये जीरो में जीरो ऐड करोगे ज़ीरो। अब आप इसको एक्सपेंड कर दो, ठीक है, R, R element R three zero है, तो यहाँ से आप क्या कर दो, आर थ्री के एक से आप इसको एक्सपेंड कर सकते हो। तो आर थ्री जब एक्सपेंड करोगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये जीरो के इक्वल आ जाएगा। डिटरमिनेंट फाइंड करो, जीरो के इक्वल आ जाएगा। Thus the area, thus the area of triangle formed by point ABC is 0. यहाँ पे आप लिख लीजिए एक line, thus the area of the triangle form, form by the point A, B and C is 0. ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री था, कुछ नहीं था, बिल्कुल इजी था। आप कोई भी कोलिनियर आपसे बोले उसका एरिया आपका जीरो के इक्वल करना ही करना, मतलब आना ही आना है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर टू था। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो एरिया क्या हो गया इसका, जीरो हो गया। अब इसमें हम एक लाइन और यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं, हेंस, जो हमें प्रूव करना था, hence the point A B and C are collinear. ठीक है, तो कोलिनियर ए बी सी कब होंगे, जब उसका एरिया क्या होगा, जीरो के इक्वल आ जाए। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू था। अब चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको एरिया गिवन है, ठीक है, और इस क्वेश्चन में के की वैल्यू फाइंड करनी है। आपने क्लास टेंथ में याद होगा, अब आपको क्वेश्चन ऐसा ही थी आपको करने को मिला होगा कि कहता था कि find the value of K and if a, find the value of K are this points are collinear, ये बोल देता था। तो उसको आप उसके एरिया को, ट्रायंगल को, आप जो भी उसके वर्टिसेस थे उसको जीरो के इक्वल करके आप एरिया निकाल के और के की वैल्यू निकाल लेते थे। ठीक है, यहाँ भी वही करना है कि find the value of K if area is four, इसमें एरिया दे रखा है, डिटर्मिनेंट की वैल्यू फोर दे रखा है, इसको वर्टिसेस पूछा जा रहा है आपसे। ठीक है, वर्टिसेस दिया हुआ है, के का मान आपको ज्ञात करना है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ये फर्स्ट आपका है K comma zero, four comma zero, zero comma two, minus second question minus two comma zero, zero comma four और जीरो कामा के। तो यही जो के की जो वैल्यू है ना, यही आपको फाइंड करनी है। तो क्या होता है, पहला मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ, एरिया, एरिया ऑफ ट्रायंगल का फार्मूला क्या होता है, ट्रायंगल का फार्मूला क्या होता है, one by two X one X two X three Y one Y two Y three और ये वन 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 आएंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या कहता था, ये प्लस माइनस फोर यहाँ पर राइट पर डिटर्मिनेंट, क्योंकि प्लस माइनस क्यों लिखेंगे, क्योंकि मैंने बोला था जब भी आपको एरिया दिया हो तो आप बोथ ले सकते हैं, मतलब प्लस माइनस दोनों ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर फार्मूला आप रख के इसको सॉल्व किया तो क्या हमारा आया, यानी प्लस माइनस यहाँ से plus minus four equal to minus के प्लस फोर आ गया, ठीक है। यानी आपको क्या क्या करना है, when, when अगर यहाँ पर के माइनस फोर प्लस वन को अगर हम प्लस फोर के इक्वल लिखते हैं तो क्या आने वाला है, माइनस के बराबर जीरो, यानी इम्प्लाई के बराबर जीरो फर्स्ट केस में, ठीक है। फर्स्ट केस में अगर आपको ये लेना है तो ठीक है, यहाँ पर प्लस माइनस दोनों लेंगे ना हम। अब देखिए यहाँ पर अगर हम इस माइनस के प्लस फोर को माइनस के इक्वल लेते हैं, हमने क्या लिया यहाँ पर प्लस के इक्वल लिया, माइनस के इक्वल लेंगे तो क्या आएगा माइनस फोर, और ये माइनस फोर जो है इधर आपका जाएगा तो माइनस के राइट साइड में तो माइनस एट, यानी के इक्वल टू एट आ जाएगा, ठीक है। तो उसकी जो के की जो वैल्यू है या तो क्या आई ज़ीरो आया नहीं तो एट आएगा, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड का पहला। चलिए हम थर्ड का सेकंड पार्ट देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का सेकंड देखिए, सेम वही करना है, इसमें भी इसका एरिया प्लस माइनस फोर लेना है, बाकी सब फार्मूला रखिए और इसकी वैल्यू यहाँ पर रख दीजिए। सब सॉल्व जब करेंगे आप तो के माइनस फोर आ जाएगा। अब आपको के माइनस फोर जो दिया हुआ है इसको एक बार आपको when, when, when के minus four is equal to plus four लीजिए तो के बराबर क्या मिलेगा हमको, क्या मिलने वाला है के बराबर, ये राइट साइड जाएगा तो एट आ जाएगा, ठीक। वेन अगर हम के माइनस फोर को माइनस फोर के इक्वल रखते हैं तो इसकी वैल्यू क्या आने वाली है, इसकी वैल्यू क्या आने वाली है, यहाँ पर ये राइट साइड जाएगा तो ज़ीरो हो जाएगा। तो इसकी जो वैल्यू आ रही है के की, सेकंड क्वेश्चन की, के बराबर या तो ज़ीरो आ रही है या तो एट आ रही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका आंसर हो गया। कभी भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिले तो आपको ऐसा ही करना है, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर आपका क्या था, थर्ड था। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर।
चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। Find equation line using one comma two and three comma six using determinant. आपको ये दो पॉइंट के इक्वेशन फाइंड करना है डिटर्मिनेंट का यूज करके। Find the equation of line using three comma one and nine comma three using determinant. ठीक है, मतलब जो भी आपने, अ, ये दो पॉइंट्स गिवन है इससे आपको इक्वेशन निकालना है डिटर्मिनेंट का यूज करके। दो क्वेश्चन दिए रखे हैं क्वेश्चन नंबर 4 में, तो फर्स्ट क्वेश्चन हम कर रहे हैं। ठीक है, तो क्या करना है इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, let P X comma Y be any be any point on the line joining, line joining the points, points A 1 comma 2, B 3 comma 6, then, then the point, then the points A, B and P are collinear. समझ में आ रहा है कोलिनियर का मतलब क्या होता है? मतलब ये कह रहा है कि अगर इन तीनों पॉइंट को कह रहा है इक्वेशन, कह रहा है इक्वेशन ऑफ लाइन ज्वाइनिंग, दो पॉइंट दे रखे हैं, तो हमने मान लिया P X Y be any point on the line joining, मतलब एक तीसरा पॉइंट हमने मान लिया जिसको ज्वाइन कर रहा है, then the point A B P are collinear. इसका मतलब क्या है, therefore area of A B P is 0। तो इसका जो एरिया है आप इसको 0 के इक्वल करके इजीली आप निकाल सकते हैं। तो one by two X one के जगह पे क्या आपका है, एक्स वन के जगह पे आप क्या यूज करने वाले हैं, 1, एक्स टू के जगह पे 3, मैं पहला क्वेश्चन कर रहा हूँ, और एक्स थ्री की जगह पे आपको एक्स यूज करना है। थर्ड क्वाड्रेंट क्या आपने माना है, पी एक्स वाई माना है। अब यहाँ पर वाई टू, वाई वन की जगह पे टू, वाई टू की जगह पे सिक्स और वाई थ्री की जगह पे वाई, बाकी तीनों जो पॉइंट है क्वाड्रेंट है इसको 0 के इक्वल हम कर लेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट यहाँ से वन बाई टू, अब इसको थोड़ा सा आप डिटर्मिनेंट की जो भी एक्सपेंशन है उसको एक्सपेंड कर लीजिए। वन, आ, वन यहाँ पर फर्स्ट एलिमेंट लिखा 1, उसके बाद first row six minus Y minus two, first row second column eliminate, three minus x plus one, first row third column eliminate, तो three Y minus six, three Y minus six x, ठीक है। तो जब इसको आप सिंप्लीफाई करोगे, इसको जीरो के इक्वल आपको रखना है, याद रखना है यहाँ पर, तभी आपको ये रिलेशन निकाल पाओगे, इक्वेशन जो भी गिवन है। तो यहाँ से जब इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो six minus y minus six plus two x plus three y minus six equal to zero, यानी क्या आने वाला है two y minus four x equal to zero. तो यहाँ से क्या हमें इक्वेशन मिलने वाला है, y equal to two x. यहाँ से लिख सकते हैं hence the given the line of joining the given point, जो इक्वेशन है वो क्या है आपका y equal to two x equation मिलेगा, जो इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर रहा है। इन दोनों पॉइंट को जब हम ज्वाइन कर रहे हैं तो y equal to two x equation मिल रहा है, ठीक है, यही आपका आंसर है। यहाँ पर लिखिए एक line, hence the equation of the line joining the given point y equal to two x, y equal to two x. अब हम क्वेश्चन नंबर क्या लिखे करेंगे, क्वेश्चन नंबर इसका टू करते हैं। जो इसका सेकंड पार्ट है उसको भी सेम फर्स्ट पार्ट का ही तरह करना। Let P x y be any point line joining A three comma one B nine comma three, then, then the point A B P collinear, therefore area of A B P is zero. तो इसका जो एरिया जीरो के इक्वल कर लिया, इसको सिंप्लीफाई करिए, मतलब, मतलब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, करने के बाद जो भी मिलेगा आपको वही इक्वेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो सिंप्लीफाई करने के बाद क्या आ रहा है, nine minus three y minus nine plus x, plus में क्या आएगा नाइन एक्स यहाँ पर आएगा, nine plus nine y minus three x equal to zero. तो जब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो six y minus two x बराबर जीरो, यानी जो इक्वेशन हमको फाइनली मिल गया x minus three y equal to zero. तो यहाँ पे हम क्या लिख लेते हैं एक line, hence the equation of the line, line joining the given point, the given, the given points is, इसको भी रफ कर दूं, is x minus three y equal to zero. तो जो आपका एक गिवन था पॉइंट दो, जो उसको ज्वाइन करने पे जो इक्वेशन मिल रहा था वो इक्वेशन हमारा क्या है, एक्स माइनस थ्री वाई, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर आपका फोर था। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव।
क्वेश्चन नंबर 5 कर चुके हैं आप, बिल्कुल इजी है। If area of triangle is 35 square unit, कह रहा है किसी एरिया का जो इसकी ट्रायंगल का जो एरिया है वो क्या है, 35 स्क्वायर यूनिट है, और vertices two comma minus six, five comma four and K comma four. अभी हमने पिछला क्वेश्चन किया था, इसी के तरह था, बेस एकदम सेम ऐसा ही था। देन के की value twelve minus two minus twelve comma minus two और ट्वेल्व कामा माइनस टू, ये फोर ऑप्शन दिए हुए हैं। तो आपको पता ही है इसको कैसे करते हैं, ठीक है। एरिया निकालिए, उसको जीरो के, इसको 35 के इक्वल कर देंगे। मतलब यहाँ पर क्या करते हैं, एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है formula, one by two X one X two X three Y one Y two Y three, third column में वन वन होता है। इसका एरिया कितना दे रखा है, plus minus thirty five, one by two, X one की वैल्यू टू, एक्स टू की वैल्यू फाइव, एक्स थ्री की वैल्यू के, वाई वन की वैल्यू माइनस सिक्स और ये फोर यहाँ पर फोर और बाकी थर्ड कॉलम में वन वन हो जाएगा। तो अब मैं आपके लिए क्वेश्चन ये छोड़ रहा हूँ कि कैसे निकालना है कि एक वैल्यू, जब यहाँ पर वैल्यू आएगा जो भी, तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि वैल्यू क्या आने वाला है। प्लस माइनस थर्टी फाइव यानी आपका आएगा पच्चीस माइनस फाइव के यहाँ पर आने वाला है। तो आपको इसको एक बार पॉजिटिव के इक्वल करना है, एक बार नेगेटिव के इक्वल करना है। कर लेंगे आप, बिल्कुल कर लेंगे। तो जो के की जो वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है, के की वैल्यू आ रही है ट्वेल्व कामा माइनस टू, ये आपका ऑप्शन नंबर डी आएगा। इसको क्या करोगे आप, एक बार आपको क्या करना है, यानी ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव के को एक बार थर्टी फाइव के इक्वल करना है। तो जब इसके इक्वल्स करोगे तो क्या आएगा आपका, इसको इक्वल से करोगे तो आपको जो भी वैल्यू आए उसके बाद यहाँ पर thirty twenty five minus five K को माइनस थर्टी फाइव के इक्वल करना है। तो दो वैल्यू आपको मिलने वाले हैं, ठीक है, एक मिलेगा ट्वेल्व, एक मिलेगा माइनस टू, ठीक है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होता है। अब यहाँ तक आपका एक्सरसाइज जो 4.3 था वो कंप्लीट हो गया। इस एक्सरसाइज में हम बात किए क्या किसी एरिया, किसी ट्रायंगल का एरिया निकालना हो तो डिटर्मिनेंट की हेल्प से आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो काफ़ी कुछ इसमें हमने कवर कर लिया, कंप्लीट करवा दिया Exercise 4.3। तो देखिए आप वीडियो देखिए, एंजॉय करिए, कहीं प्रॉब्लम हो तो कमेंट करिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सअप लिंक और टेलीग्राम लिंक मिलेगा, ज्वाइन हो जाइए, कोई प्रॉब्लम हो तो डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कंटिन्यू करेंगे, जल्दी हम आपके लिए वीडियो लेकर आएंगे, ठीक है। Exercise 4.4 और उस पर कंसेप्ट जो भी जिस पर कंसेप्ट पे Exercise 4.4 है वो हम पहले करवाएंगे, उसके बाद एक्सरसाइज करवाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू, बाय बाय।